गाइस जब बात आती है चोकलेट्स की तो भला कोई कैटबरी की डैरी मिल्क का नाम बोल सकता है क्योंकि हमारे लिए तो चोकलेट्स का मतलब ही डैरी मिल्क है पर गाइस कि आपको बताए कि UK बर्मिंगब में जनमें जोन कैटबरी जो कि कैटबरी के फाउंडर है उन्होंने अठारवी सद में कैटबरी की शुरुआत अपने खुद की चाय और कोफी की छोप पर चोकलेट ड्रिंक बनाने से की थी और दीरे दीरे पूरी UK में अपने चोकलेट ड्रिंक के फेमस हो जाने के बाद जून 1905 में जोर्ज कैटबरी जो कि जोन कैटबरी के ही बेटे थे उन्होंने कैटबरी की फस्ट डैरी मिल्क बार को इन्वेंट किया था और देखती देखते कैटबरी की डैरी मिल्क बार देखते अपने यूनिक्स टेस्ट की चलते इंडिया में भी बहुत ज़्यादा पोपुलोर हो गया और आज भी इंडिया का सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला चोकलेट है कैट